हेलो फ्रेंड वेल्कम टू माई यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रूप तो फ्रेंड आज हम डिसकस करेंगे क्लास नाइन में चेप्टर सिक्स एंसेयर टे एक्जामपल नमबर सेवन फ्रेंड मैं आप इनोट कर रखा है वो लागया क्यूटी प्रपेंडिकुलर प टी यार पे है टी क्यू्यवर फोटी डिग्री है एस पियार थर्टी डिग्री है एक्स और यदोने अंगल अलगव वाई et हितना वाग कि थैका फ्रेंड अब इसे बताने हैं मैंने इसको अलग लग शुच्ट में करूंगा इसी सवाल को तो मैंने पहले फिकर ली मेरी ये वाली जिसका नाम है क्यू आर टी फ्रेंट यह दे रखा 90 डिग्री यह मेरे को दे रखा एक्स है और यह एंगल दे रखा 40 डिग्री ठीक फ्रेंट अगर हम इसको ऐसे समझ गए करते हैं तो कोशन बड़ी आसानी से स जागा 180 डिग्री रिजन में लिखूंगा मैं एंगल सम प्रापर्टी ठीक है हिंदे में लिखूंगा कौन योग गुण धरम से ठीक है फ्रेंट एंगल टी कितना है 90 डिग्री क्यों 40 डिग्री एंगल आर है मेरा एक्स दोनों को जोड़ा 130 डिग्री एक्स प्लेस का है 90 माइनस में 30 यह आगा मेरा 50 डिग्री एंगल एक्स निकलने के बाद अब हम दूसरा वारा ट्रेंगल लेंगे और लेना कैसे वह वह बिल्कुल ध्यान से देखना होगा इसके लिए रूल यूज किया एक्स्टिरियर एंगल प्रापर्टी का यह मेरा एक्स दे रखा है यह इसाथ वाले एंगल को हमें कभी नहीं लेना हुता है इसके अपोजिट इंगल को दोनों को जोड़ना हुता हमें ठीक है एartर लिखा इनर ट्रेंगल पी एस आर तिरबुज पी एस आर में एंगल पी और एंगल आर इन दोनों का जोड बाहर वाले बराबर होगा बाहर कोन है पी एस क्यू पी एस क्यू और इज़र में लिखेंगे एक्स्टीरियर एंगल प्रॉपर्टी हिंदी बोले तो बाहिये कौन दोनों का जोड बाहर वाले बराबर होगा रीजन होगा एक्स्टीरियर एंगल प्रॉपर्टी पी किता दे रखा 30 आर दे रखा मेरे को एक्स और ये दे रखा मेरे को वाई एक्स की वैल्यू मैं निकाल चुकों 50 डिग्री है यहां रखा 50 तो ये मेरा आगे 80 डिग्री ये निकल लिए आगे मेरी वाई की वैल्यू ठीका फ्रेंड और यहीं पर मेरा कोशन यहां पर कम्प्लीट होता है उम्मीज करता फ्रेंड आपको कोशन समझ जा गया होगा अगर फ्रेंड वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक को बटन दबाए और नया आदो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ठीका फ्रेंड मिलते अगरे वीडियो के अंदर ओके बाई बाई थैंक यू